हेलो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए किचन में ही रखी बेसिक चीज़ों से बहुत ही चटपटे मज़ेदार कुरकुरे से नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए फिर इस अनोखी सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने ये तीन उबले हुए आलू लिए हैं। इनके छिलके हमने पहले से हटा लिए हैं। तो अभी क्या करेंगे, इन्हें हम ग्रेट करेंगे। दोस्तों, इस नाश्ते में हमें आलूओं को कद्दूकस करके ही लेना है। आलूओं को अगर आप कद्दूकस नहीं करना चाहते हैं तो आप इस तरह से इन्हें मैश कीजिएगा कि इनके अंदर कोई गुठली वगैरह बिल्कुल भी ना रहने पाए, तभी यह नाश्ता बहुत ही बढ़िया परफेक्ट बनकर तैयार हो पाएगा। आलूओं को हमने अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिया है तो इन्हें हम यहीं पर रखा रहने देंगे। तो चलिए हम नाश्ता बनाने के लिए गैस की तरफ चलते हैं। इधर गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा ली है। कढ़ाई में हम दो चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे। जब तेल हमारा बढ़िया सा गरम हो जाएगा ना, तब हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालकर चटकाएंगे। जीरा हल्का सा चटक जाएगा, तब हम इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डालेंगे और आधे इंच अदरक के टुकड़े को हमने इस तरह से बारीक काट लिया था, इसे भी डाल देंगे। साथ ही पाँच से छः कलियां लहसुन की हमने बारीक महीन काट ली थी, इन्हें भी डाल देंगे। डालने के बाद हम कुछ सेकंड के लिए चलाएंगे, फिर एक बारीक कटी हुई प्याज भी डाल देंगे। फिर सभी चीज़ों को थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। दोस्तों, अगर आप प्याज खाते हैं तो ज़रूर से डाल लीजिएगा, क्योंकि इस नाश्ते में प्याज का क्रंची टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। प्याज और सभी चीज़ें थोड़ी सी पक गई तो हम यहीं पर कुछ हल्के फुल्के ड्राई मसाले भी ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम गैस का फ्लेम कम कर लेंगे, तभी मसाले डालेंगे, नहीं तो हमारे मसाले जल जाएंगे। तो सबसे पहले दो चुटकी हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। दोस्तों, अगर आप नाश्ता बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च बच्चों के टेस्ट के हिसाब से ही डालिएगा। अभी यहाँ पर हमने इतने ही मसाले डाले हैं। मसाले को चलाते हुए अच्छी तरह से पका लेंगे और जब मसाले हमारे अच्छी तरह से पक जाएंगे ना, तो जो हमने आलू ग्रेट करके रखे हुए हैं इन्हें भी डाल देंगे और मसालों के साथ इन्हें भी थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। दोस्तों, आपसे हमारी प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर हमारी यह आज की नाश्ते की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ अपना एक प्यारा सा लाइक ज़रूर से दीजिएगा। साथ ही हमें कमेंट करके बताइएगा कि आप हमारी इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। यकीन मानिए, जब आप लोग रिस्पॉन्स देते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और अगली वीडियो बनाने का प्रोत्साहन भी मिलता है। आलूओं को हमने दो मिनट तक अच्छी तरह से भून लिया है, तो अभी तक हमने इनमें नमक नहीं ऐड किया है। तो क्या करेंगे, यहीं पर हम स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और साथ ही हमारा नाश्ता चटपटा बनकर तैयार हो तो थोड़ा सा चाट मसाला भी डालेंगे। दोस्तों, अगर आपके पास चाट मसाला नहीं हो तो इसकी जगह पर आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर आधे नींबू का रस आप निचोड़ कर डाल लीजिए, उससे भी नाश्ता हमारा चटपटा बनकर तैयार हो जाएगा। नमक डालने के बाद हमने आलूओं को एक मिनट तक और पका लिया है। दोस्तों, हमारे पास आज हरा धनिया नहीं था तो हम हरे धनिया की जगह पर एक कुछ छोटे छोटे कड़ी के पत्ते ऐड कर रहे हैं। आपके पास अगर हरा धनिया है तो आप उसे भी डाल सकते हैं या फिर उसकी जगह पर पुदीने के पत्ते भी डाल सकते हैं। यहीं पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन्हें किसी प्लेट या थाली में निकाल लेंगे। आलू मसाले को निकालने के बाद हमने कढ़ाई को गैस पर फिर से चढ़ा लिया है। अब हम कढ़ाई में दो कटोरी के करीब पानी ऐड करेंगे। आप घर की कोई भी कटोरी या कप सेट कर सकते हैं। सभी चीज़ें हमें नाप कर ही लेनी है। पानी में हम आधा चम्मच नमक डालेंगे और पानी को उबलने देंगे। पानी में हमें कोई मसाले वगैरह नहीं डालने हैं। इसमें हम सिर्फ एक चम्मच के करीब कोई भी खाने वाला तेल ऐड करेंगे। इसके जगह पर आप घी या फिर बटर भी डाल सकते हैं। अभी देखिए पानी बढ़िया सा उबलने लगा है। दोस्तों, नाश्ता आज हम सूजी से बना रहे हैं तो यहाँ पर हम एक कटोरी सूजी ले रहे हैं। सूजी सभी के किचन में आसानी से मौजूद रहती है और यह काफ़ी हेल्दी भी होती है। इसे हम धीरे धीरे पानी में डाल देंगे। इसको इस तरह से फैलाते हुए डालेंगे। सूजी इकट्ठा नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें लम्स बन जाते हैं। अभी इसको बराबर चलाते हुए पकाएँगे जब तक इसका डो बनकर तैयार नहीं हो जाता है। सूजी बहुत ही जल्दी पककर तैयार हो जाती है। बस आपको इस बात का ध्यान देना है कि जिस कटोरी से हमने दो कटोरी पानी लिया था ना, उसी कटोरी से हमें एक कटोरी सूजी लेनी है। सारी चीज़ों का मेजरमेंट ठीक रखिएगा, फिर आपको रेसिपी बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। देखिए सूजी का डो बनकर तैयार हो गया है। यह अपने आप ही कढ़ाई छोड़ रहा है। तो चलिए हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे किसी थाली या प्लेट में निकाल लेते हैं। निकालने के बाद इसे हम हल्का सा स्पैचुला से फैला देंगे ताकि यह जल्दी ठंडा हो जाए। अभी आप देख सकते हैं यह ठंडा हो गया है। इसे हम आराम से छू पा रहे हैं तो इसे हल्के गर्म में ही हाथों से मसल कर स्मूथ कर लेंगे। हमने दो बूंद हाथों में तेल लगा लिया था। सूजी ना हल्की से हाथों में चिपकने लगती है। इस तरह से इसे स्मूथ कर लेंगे। देखिए यह इस तरह से मसलने के बाद बहुत ही जल्दी स्मूथ होकर डो के फॉर्म में आ जाती है। तो अभी क्या करेंगे, इसे दो भागों में डिवाइड कर लेंगे और इसकी लोई बनाकर तैयार करेंगे। बेलने से पहले बेलन पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। इससे बेलते समय बेलन में चिपकेगी नहीं। और थोड़ा सा तेल चकले के ऊपर भी लगा लेंगे और इसे हल्के हाथों से बेलेंगे। यह बेलने में रोटी के जैसे तो नहीं चिकना होता है, इसके थोड़े बहुत किनारे फट जाते हैं, तो कोई नहीं, बाद में हमें इसे काटना ही है। बेलने के बाद देखिए इस तरह का कोई गिलास या फिर कटोरी लेंगे और जितने पीस काटते बन जाएंगे ना, आराम से इस तरह से काट लेंगे। बचे हुए एक्स्ट्रा हिस्से को हटा लेंगे, इसे दोबारा से हम इस्तेमाल करेंगे।
देखिए कुछ इस तरह का बेल कर तैयार हुआ है। इन्हें हम उठाकर साइड में रख लेंगे और जो हमने आलू मसाला तैयार किया था ना, उसे लेंगे। हाथों में थोड़ा सा आलू मसाला लेंगे और इस तरह से इसे नाश्ते के बराबर साइज़ की टिक्की बना लेंगे। अब हम नाश्ते वाली सीट उठाएँगे और आलू मसाले वाली टिक्की सीट के ऊपर रख देंगे। ऊपर से दूसरी सीट से कवर कर देंगे। देखिए, इस तरह से यह हमारा नाश्ता कितना ज़्यादा अनोखा और सुंदर बनकर तैयार हुआ है। जिसको भूख नहीं भी लगी होगी, उसका भी मन कर जाएगा खाने का। तो इसी तरह से हम सभी नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। दोस्तों, यकीन मानिए, इस नाश्ते को आपने अगर एक बार बना लिया ना तो बार बार इसी नाश्ते को बनाना पसंद करोगे, क्योंकि यह इतना ज़्यादा चटपटा, मज़ेदार क्रिस्पी बनकर तैयार होता है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। मैंने दो नाश्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं तो बचे हुए नाश्ते हम बाद में बनाएँगे। पहले मैं नाश्ते के ऊपर आपको डिजाइन बनाकर दिखाती हूँ। इस तरह से कोई घर का खाने वाला चम्मच लेंगे और इसके पीछे हिस्से से इस तरह से नाश्ते के ऊपर डिजाइन बनाते जाएँगे। डिजाइन बनाने के बाद यह नाश्ता और भी ज़्यादा खूबसूरत लगने लगता है। हमारे सभी नाश्ते बनकर रेडी हो चुके हैं तो चलिए इन्हें हम सेकने के लिए गैस की तरफ चलते हैं। तो हमने सेम कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है। आप कढ़ाई की जगह तवा भी ले सकते हैं। कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को चम्मच से पूरी कढ़ाई में फैला देंगे।
अभी
तेल और कढ़ाई हमारी बढ़िया सी गर्म हो गई हैं, तो नाश्ते को भी हम कढ़ाई में एक एक करके लगा देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे, तभी हमारा नाश्ता बढ़िया क्रिस्पी और कुरकुरा बनकर तैयार होगा और ठंडा होने के बाद भी यह क्रिस्पी बना रहेगा।
का।
नाश्ता जब एक साइड से क्रिस्पी हो जाएगा तब हम इसे पलट लेंगे और दूसरे साइड से बढ़िया क्रिस्पी होने तक पकाएँगे। नाश्ते को हमने दोनों साइड से बढ़िया सेक लिया है, तो इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए यह कितना क्रिस्पी और मज़ेदार लग रहा है।
तो आप।
हमारे कहने से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी अनोखी मज़ेदार सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you.